हेलो दोस्तों तो आज हम लोग पढ़ेंगे Pointers के बारे में। एक्चुअली आज से हम लोग एक Pointers की नई प्लेलिस्ट स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम पूरा कवर करेंगे Pointers का इंट्रोडक्शन। उसके बाद हम करेंगे कि पॉइंट हमें मतलब Pointers की ज़रूरत क्यों पड़ती है, why do we need pointers, ठीक है। उसके बाद फिर हम आ, इनका एग्जीक्यूशन भी देखेंगे। इससे पहले हम डिक्लेरेशन देखेंगे, ठीक है, और प्रॉब्लम्स भी देखेंगे कि Pointers की प्रॉब्लम्स में क्या क्या होती है और कैसे हमें उन्हें टैकल करना होता है, ठीक है। तो ये सब हम Pointers की प्लेलिस्ट में देखेंगे। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं, ये हमारा पहला लेक्चर है Pointers का आज। इसमें हम देखेंगे इंट्रोडक्शन और why do we needs pointers. तो सबसे पहले हम देखेंगे, यार देखो, सबसे पहले मैं आपको बताऊँ ना हुआ क्या था कि मैंने अपने फाइनल ईयर में कोडिंग स्टार्ट की, ठीक है। मतलब जो कहते हैं ना कि हाँ थोड़ा कभी पढ़ लिया, मैं हमारे फर्स्ट ईयर में थी सी, सेकेंड ईयर में हमारा सी प्लस प्लस थी, मेरा ई ग्रेड आया था सी प्लस प्लस में। मेरे को बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं आता था कोडिंग में, लाइक मतलब मैंने कभी की नहीं थी उतने इंटरेस्ट से। मेरे को लगता था यार क्या है ये सी आउट सी इन ये सब क्या है, ठीक है। तो थर्ड ईयर में जब मैं आया तो हमारे कॉलेज में सबसे पहले इंटर्नशिप के लिए कंपनीज आई थी। सबसे पहले आई थी अमेज़ॉन और माइक्रोसॉफ्ट, ये दो कंपनीज आई थी। तो माइक्रोसॉफ्ट के टेस्ट में तो मैं एलिजिबल नहीं था, बट अमेज़ॉन के टेस्ट में हम लोग बैठे थे। अमेज़ॉन के टेस्ट में मेरे को मतलब उस टाइम पे मेरे को ना कोडिंग बिल्कुल नहीं आती थी। हम लोग गए, हम लोगों ने सोचा कि शायद टेस्ट में कुछ हो जाए, लक वर्क के थ्रू कुछ हम लोग क्लियर कर जाएँ। हमें इंटरव्यू इंटरव्यू का भी कुछ नहीं पता था, बट हाँ ये था कि चलते हैं टेस्ट दे देंगे। गए वहाँ पर, कोडिंग क्वेश्चंस देखे, वो पूरी कहानी लिखी हुई थी क्वेश्चंस में, इतने बड़े बड़े क्वेश्चंस, कुछ समझ में नहीं आ रहा था कैसे क्या करना है। फिर जब कंपनी चली गई, उन्होंने कुछ स्टूडेंट्स को सिलेक्ट किया, तब लगा थोड़ा सा कि यार कोडिंग कर लेते, थोड़ा बहुत कर लेते तो शायद आज अपने हाथ में भी इंटर्नशिप होती, बट नहीं की, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने बुक्स ली, मैंने सीनियर से पूछा कैसे करते हैं, उन्होंने कुछ रेफ़र किया, बुक्स की, कोडिंग के लेक्चर्स बताए, अब्दुल बारी, तुषार रॉय, इन सब के लेक्चर्स बताए। मैंने थोड़े बहुत देखे, लेकिन मैंने कंटिन्यू नहीं किया, मैंने फिर से वो सब छोड़ दिया। फिर जब हम लोग फाइनल ईयर में आ गए ना, तब थोड़ा सा मेरे पर प्लेसमेंट का जब प्रेशर बना कि यार अब कंपनीज प्लेसमेंट्स के लिए आने लग गई हैं, तब हमने तब मैंने अच्छे से कोडिंग करना शुरू किया। बहुत बेसिक से स्टार्ट किया, आ, सब कुछ बेसिक से स्टार्ट करने के बाद जब मैं Pointers पे आया ना, यार Pointers ने ना मतलब बहुत टाइम लिया मेरा। मेरे को मतलब समझ में ही नहीं आता था कि यार Pointers कैसे क्लियर करूँ, कहाँ से पढ़ूँ, स्टार का मतलब क्या होता है, डी रेफरेंसिंग क्या होती है, रेफरेंसिंग क्या होती है, एम परसेंट क्या यूज़ होता है, क्या एड्रेस होता है, ये सब। तो इन सब के चक्कर में ना मैंने बहुत मगजमारी की, बहुत टाइम खपाया अपना। उसके बाद फिर मैंने थोड़ा थोड़ा कभी किसी का लेक्चर कहीं से कोई बुक से पढ़ के अपना क्लियर किया। तो मेरा Pointers के कंसेप्ट थोड़े बहुत जो क्लियर हुए ना, आज हम लोग वही डिस्कस करेंगे।
तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि यार Pointers की ना हमें नीड क्यों पड़ती है, तो Why Pointers, ठीक है, हम लोग ये देखेंगे। तो देखो सबसे पहले अब देखो जैसे हम लोग कोडिंग करते हैं ना, तो हम लोग कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं। तो मान लो हमने कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया इंट डेटा टाइप के साथ आई, ठीक है, मैंने ये वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया, मैंने इसको इनिशियलाइज नहीं किया, बस हाँ ये डिक्लेयर हो गया। अब मान लो मैंने कभी इसे बाद में इनिशियलाइज कर दिया int I equal to five, तो मैंने इसको वैल्यू दे दी। उसके बाद फिर हम लोग इसके ऊपर कोई ऑपरेशन कर रहे हैं, मान लो I equal to I plus five किया, या I is equal to I minus five किया, या I is equal to I multiplied by five किया, इनमें से कोई सा भी ऑपरेशन किया हमने। और उसके बाद जब हम इसको अपने आउटपुट में चाहते हैं तो हमने किया सी आउट आई, ठीक है, इतना किया हमने। अब क्या होगा कि जब कंपाइल होगा ना, तो जो कंपाइलर होगा वो मेरे मेमोरी से बोलेगा यार मुझे ना, जब मैं ये स्टेटमेंट लूँगा, बोलेगा कि मुझे आई ला के दे दो अपनी मेमोरी में से, जहाँ पर भी आपका आई है ना वो ला के दे दो। लेकिन मेरे सिस्टम में क्या है यार, बहुत बहुत बड़ा मेमोरी स्पेस है, ठीक है, इसमें बहुत सारी मेमोरी है, ठीक है, बट यहाँ पर ना किसी भी मेमोरी पर ऐसे आई नहीं लिखा होगा कि यार ये आई है, ये कमांड आपसे आई मांग रहा है तो इसे जाके इसे दे दो, ऐसे आई नहीं लिखा होगा कि हाँ ये आई की मेमोरी है। तो इस चीज़ को हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि हाँ आई कहाँ पर है, तो इसके लिए क्या करते हैं ना, जैसे हमने लिखा ना, जब हमने किया इंट आई डिक्लेयर किया तो आई के लिए एक लोकेशन डिफाइन हो गई इस टाइम पे। लोकेशन कैसे डिफाइन हो गई, मान लो ये आई जो है ना, ये 700 कोई मेरी मेमोरी स्पेस में कोई लोकेशन है, उस पर जाके मेरा आई स्टोर हो गया। तो जब भी अब मेरे को आई चाहिएगा ना, मैं बोल दूंगा, मैं कमांड तो ये लिखूंगा, लेकिन इसे इंटरप्रेट कैसे होगा कि 700 लोकेशन पर जाके जो रखा हुआ है वो वापस ला के दे दो, क्योंकि वो हमारा आई है, ठीक है। इसी तरीके से मान लो अगर आपने कोई भी इंट आई किया हुआ है, फिर इंट जे भी किया हुआ है, तो आई अगर 700 पे स्टोर है तो जे मान लो 950 पे स्टोर है, इस तरीके से ये स्टोर होते हैं, ठीक है। अब मान लो कोई आपने बहुत सारे वेरिएबल डिक्लेयर किया है, मान लो int I comma J comma K, तो इन सब के करस्पॉन्डिंग आई के करस्पॉन्डिंग 700 स्टोर हो गया, जे के करस्पॉन्डिंग 800 स्टोर हो गया, के के करस्पॉन्डिंग 950 स्टोर हो गया, ये सब स्टोर होता चला जाता है, ठीक है। और इस टेबल को जो हम कहते हैं ना, सिंबल टेबल के नाम से टेबल जानी जाती है, जिसमें ये सारी चीज़ें स्टोर होती हैं, ठीक है। तो ये मतलब ऐसे फिजिकली कोई टेबल नहीं है, बट हाँ ये एक जगह स्टोर होता है, इसे हम एड्रेस बोलते हैं। मेरे वेरिएबल कहाँ पर इस एड्रेस पे स्टोर हो रहा है, जे कहाँ पर हो रहा है, 800 जो एड्रेस है मेमोरी में उस एड्रेस पे स्टोर हो रहा है, ठीक है। अब जब भी जैसे हमसे बोलेंगे ना सी आउट आई, ऐसे कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, अगर ऐसे कुछ लिखा हुआ है ना तो ये क्या, ये पहले सबसे पहले सिंबल टेबल में जाएगा। यहाँ पर देखेगा हाँ आई मान लो जे है, जे का एड्रेस 800 है, फिर ये यहाँ से मेरी इसमें मेमोरी स्पेस में जाएगा, यहाँ से जो भी 800 का मान लो ये मेमोरी ब्लॉक है, यहाँ से ला के फिर इसे रिटर्न करेगा और ऐसे करके ये पूरा स्टेटमेंट चलेगा। तो यहाँ तक हमारा हो गया कि हाँ ये सिंबल टेबल होती है, इस तरीके से वेरिएबल स्टोर होते हैं, ये पूरा होता है कि हाँ ठीक है, मतलब इस तरीके से ये पूरा लूप चलता है कि जे डायरेक्टली हमारी मेमोरी स्पेस में जे कुछ नहीं होता है, वो एक लोकेशन पे जाके स्टोर होता है, उस लोकेशन पे जो भी वैल्यू रखी होती है हम उसे उसे यहाँ पर वापस ला के देते हैं और वो वैल्यू प्रिंट हो जाती है। अब देखो, अब मान लो हमने इंट आई किया, ठीक है, कैर जे किया, डबल के किया, इन सब का जो स्टोरेज स्पेस होता है ना वो जीरो होता है। जैसे आई फोर बाइट्स होता है, ये वन बाइट होता है, ये एट होता है, इस तरीके से। अब इस चीज़ को करने के लिए, क्योंकि देखो ये गया मेमोरी स्पेस में, यहाँ से इसने ला के दे दिया, जितनी बाइट थी उतनी रीड करके यहाँ पे ला के दे दी। अब उसे ये कैसे पता चलेगा कि इसका डेटा टाइप क्या है? तो जो भी हमारी ये जो लोकेशन होती है ना 800 पे, ये दोनों चीज़ करती है। एक तो ये जो वैल्यू होगी ना इसकी, जैसे मान लो मैंने इंट आई किया, ठीक है, और आई इक्वल टू फाइव किया, तो ये जो लोकेशन है ना साढ़े सात सौ, आठ सौ, ये सब, ये ना इसका डेटा टाइप भी स्टोर करेगी कि हाँ ये जो आई है ना इसकी वैल्यू ये है और ये इंट टाइप का है, ये कैर टाइप का है। इस तरीके से ये दोनों चीज़ें भी ये भी स्टोर करती है कि हाँ इसका डेटा टाइप क्या है और इसकी वैल्यू क्या है। ये दोनों चीज़ें स्टोर होती है, जिससे कि हमें पता चलता है कि हाँ भाई हमारा जो वेरिएबल आया है वो हमारा इंट टाइप का आया है और जो उसकी वैल्यू आई है वो ये आई है कुछ, ठीक है, इस तरीके से। तो अपनी जो पोजीशंस होती हैं वो ये भी स्टोर करती है। उसके बाद अब देखो, अब क्या करेंगे कि अब आप इसको ना थ्री स्टेप प्रोसेस के तरीके से भी मतलब मान सकते हो। थ्री स्टेप प्रोसेस कैसे कि थ्री स्टेप प्रोसेस में सबसे पहले क्या होता है, मान लो हमने आ, किया कि इंट आई, ठीक है, ऐसे डिक्लेयर किया, तो अब इस आई के लिए ना सबसे पहले हमारे मेमोरी स्पेस में एक मेमोरी अलोकेशन होगा, ठीक है। मेमोरी अलोकेशन क्या होगा, मतलब आ, जैसे मैंने बताया ना कि जब हमने किया इंट आई, तो इसके लिए एक मेमोरी मेमोरी स्पेस में कोई भी एक पर्टिकुलर मेमोरी दे दी जाती है कि हाँ जब भी इंट आई आएगा तो इस मेमोरी पे जाके हमें वैल्यू रिट्रीव करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले मेमोरी एलोकेशन होता है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है कि हम इसको वैल्यू देते हैं, हमने इंट डिक्लेयर कर दिया, फिर उसके बाद हमने किया आई इक्वल टू फाइव, तो इस मेमोरी पे जाके ये वैल्यू सेव होगी कि हाँ भैया इस आई की बराबर आई की वैल्यू जो है वो फाइव दी गई है, ठीक है। तो जब भी हम आई आई की ज़रूरत पड़ेगी हम इस मेमोरी स्पेस पर जाएंगे और फाइव रिटर्न कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद फिर हम इस मेमोरी में डालते हैं कि हाँ ठीक है फाइव यहाँ सेव कर दी गई है। इस तरीके से थ्री स्टेप प्रोसेस होता है, मेमोरी एलोकेशन होता है पहला, उसके बाद होता है एंट्री एंट्री ऑफ़ वैल्यू उसके बाद होती है फिलिंग अप ऑफ़ मेमोरी ठीक है? तरीके से ये तीन स्टेप प्रोसेस आप इस तरीके से इसे मान सकते हो, इस तरीके से इसे याद कर सकते हो, एक तरीके ये भी है, ठीक है? अब हम क्या करेंगे, देखो, अब हमने ये सब देख लिया। अब मान लो कभी आपसे, अब हम इस चीज़ में इंटरेस्ट है कि देखो मान लो हमने इंट आई डिक्लेयर किया, ठीक है? हमें पता है कि ये किसी लोकेशन पे जाके स्टोर हो गया। अब मान लो कि मैं बोलता हूँ कि आई का एड्रेस बताओ, यानी कि आई जिस लोकेशन पे जाके स्टोर हुआ है ना, मेरे को वो लोकेशन चाहिए कि वो लोकेशन क्या है, ठीक है? तो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, उसको आउटपुट में लेने के लिए कि आई का जो एड्रेस है वो बताओ, उसके लिए एक ऑपरेटर होता है एम परसेंट इसे एम परसेंट बोलते हैं। एम परसेंट ऑपरेटर होता है, इसे एंड की तरह भी यूज़ करते हैं मतलब कुछ लोग जब इंग्लिश लिखते हैं तो उसे एंड की तरह भी यूज़ करते हैं, इस तरीके से मैं भी करता हूँ। तो ये एम परसेंट ऑपरेटर होता है, ये M percent operator address of operator भी होता है। मतलब आपको जैसे आपने किया आपने किया इंट आई, ठीक है, ये आई डिक्लेयर कर दिया और फिर आपने लिख दिया सी आउट एम परसेंट आई, ठीक है। तो ये ना, ये आई का एड्रेस दे देगा, ये आई के लिए जो भी मेमोरी अलोकेट की गई होगी ना अपनी मेमोरी स्पेस में, ये एम परसेंट आई उसे ला के वो आपके आउटपुट में आ जाएगा। ये सिक्सटीन बिट का एड्रेस आता है, ठीक है। तो ये हो गया कि हाँ, अपने को अगर किसी वेरिएबल की लोकेशन चाहिए होती है कि वो वेरिएबल किस लोकेशन पर स्टोर है, तो हम एम परसेंट आई करेंगे और अपने को उस वेरिएबल का एड्रेस मिल जाता है। बाकी यार, और हम अब इसके बाद हम देखेंगे कि अपने Pointers को डिक्लेयर कैसे किया जाता है, स्टार, रेफ, डी रेफरेंसिंग, इस सब के बारे में। तो इस सब के बारे में हम अब अगली वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया। Thanks for watching this video.